नश्कार दोस्तों सबने मेरी राम राम मेरा नाम है प्रदीव सरहयान वी मैं आपका स्वागत करता हूं UPSC समाचार आज हमारा 27 मई है आज हम फटा-फट देख लेते हैं कौन-कौन सी न्यूज हमें पढ़ने वाले हैं इंडिया रिकोर्ड स्ट्रेड डेफिशिट आउट उस अरव में हैं रव घरने कंटरीज जो कंट्री इंडिया के साथ ट्रेड करते हैं विज्लिंस का लेंदियन करती टोपेन कंट्री इस चेस साहब के साहरेट नहीं है एक लिए रेट्टहल माईनिंग सब्सक्राइब कि उसके अंदर कोईला बगारा निकालने की चाहत में कुछ लोग दब के मर गए हैं ये चीज बहुत लंबे समय से हो रही है असकास करकि मेगाले साइड रेट होल माइनिंग क्या होता है रेट होल एक चूहे जैसा छेद इतना छोटा छेद करके जिसमें एक बच्छा चला ज रहे हैं एडल तो हाउसिंग स्कीम ट्राइबल फाइंड तू ओपन जो ट्राइबल से सरकार हमेशा से कोसिस कर रहे हैं की उनको हम मेंस्ट्रिम में एंटरी दिला पाएं बट हम वो नहीं कर पारे गोर्मेंट की अलग-अलग जो इंडिया पोस्ट बैंक है वो इसमें इंक्लूडिड नहीं है अक्सर उनकी डेटेल मिस्मैच हो जाती है आधार कार्ड उनके पास अगर है नहीं तो अगला ऑप्शन क्या होगा मोबाइल अप्लिकेशन में मैच नहीं होता है डेटा अलग-अलग है मन्रेगा में डेटा क कुछ है उनकी स्कीम में कुछ है तो बहुत सारी ऐसी प्रोब्लम आरे इसकी वज़े से बेचारा जो ट्राइबल है वो उसका फाइदा नहीं हूटा पार है कि विरुपक्सा टेंपल जो की हमपी में है विजन अगरंपर के टाइम का बनाये हुए तो वहां पर जो पिलर हो प्रोटा के पास हमारा स्पेस्टेशन है तो वहां पर कुछ जो लोग रहने वाले हैं उनकी रिहाइस को लेके कुछ रोल सेंज करने की बात करी जा रही है इसलिए नियूज में आया है अभी इसके उपर हमने पहले भी आर्टिकल देख चुके हैं रश्या ने धंकी दी य अब इसके उपर फ्रांच स्वरी फ्रांस का तो प्रेजिडेंट मैक्रोन उन्होंने चिंता जटाई है कि यह क्या मजाक है नूकलियर को बच्छों का खेल नहीं है नूकलियर पुरी धरतियों खतम कर सकते हैं तो इस आर्टिकल में बहुत सारी बाते डिसक्स करेंगे कि न नूकलियर वर के क्या इंपक्ट हो सकते हैं 1962 में क्यूबन मिसाइल क्रैसिस हुआ ऐसे ही जब USSR ने मिसाइल लगा दी थी अमेरिका को तबाह करने के लिए बड़ी मुश्किल से बचाया था इसके लावा इंडिया और अमेरिका की डील हुई थी नूकलियर डील 2005 में उसको लेके बताया गया है नूकलियर को डील करने के लिए कौन-कौन से ट्रीटी है में ली तो एंपीटी है सीटीपीटी है यह दो है तो इंडिया ने साइन नहीं कर रखी यूएस से नहीं कर रखी और रशिया निकल गया है इसके बाद आज हम अफ्रिका की लेक्स और करना है देखो इंडियावि इंडिया साथ सौड़ इंडोनेश इंडा कि साथ हम पॉजीघ में है लेकिन और आल हम इतनाRY नेगटीव में तो हमारे देश के ऊपर करजा बढ़ रहा है ये हमारी इकौनोमी के लिए यह अच्छा शाइन नहीं है इस मेंRoille करना चाहिए हम यह सब्सक्राइब ना चाहिए तो हमारे पास हमारे उपर बढ़ रहे हो दो तरह का हो सकता है यूज हमने लिए और यूज कर लिया वो खतम हो गया और जिससे हमने कुछ Eesiạट कर लिया तो अगर हमारा करण्ट अकउंटय देफीशिइट दो ठीक है स्वारिशिय नहीं अगर हमारा के पिट Elsitu अकॉंक्व में ठीक नहीं अगर मान लो मैं आपको हजार रुप्रे देता हूं और आप आपने 1000 रुपए से कोल्डरिंग पी ली दूसरे कंडिशन में आपको 1000 रुपए दी 1000 रुपए से आपने यह समझो आप आप आपने वो मशीन लिया जिस पर वेट तोलते हैं तो इस दूसरे केस में क्या होगा वह आपका एसेट बन गया कल को आप उसे बस्टेंड के पास र लिया खतम हो गया तो मतलब हजार पर वापिस नहीं आने वाले तो करन्ट अकाउंट डेफिशिट जो है वह खत्रा है बैलेस्ट क्या होता है सिस्टेमेटिक रिकोर्ड ओल्ड एकॉनमिक ट्रांजिक्शन बिट्विन रेजिडेंट और रखना सिटिजन नहीं रेजिडें जिसका में काम क्या है बैलेस और पेमन क्राइस इसको रोकना यहां अब रसेंट में स्री लंका फेस कर रहा था तो इक सब्सक्राइब करन्ट काउंट केपटल अकाउंट एकोनमी में आएंगे करन्ट अकाउंट में गूड्स वैलेंस सर्विसीज यूनिट्ट ट्रांसफर यह सब आपको पता रहना चाहिए अगला हमारा है रेट होल माइनिंग पुराने टाइम का है बहुत हजार डियस है छोटी-छोटी टंदल खोदते हैं को लेक्स करने के लिए उसमें अक्सर क्या आता है बच्चों को भेजते हैं एक दस से बारा साल का बच्चा वह उसमें गुसके अंदर जाके लेकर आ सकता कोईला लेकिन क्या बड़े-बड़े मजदूर भी दब जाते हैं इसमें इसमें साइड कटिंग बॉक्स कटिंग इस तरह की टेकनिक है तो य मैनिंग हो रही है खास करके आप देखो कि 2018 में बहुत सारे लोग मारे गए 17 मारे गए थे लेकिन फिर भी इनको अकल नहीं आ रही है जो पैसे के लोग में किये जा रहे है चलो यह अच्छा स्कीम है पी एम जन्मन जन्मन का मतलब क्या है प्रदान मंत्री आदिवासी न्य आए महा अभियान तो इसमें क्या है कि हम जो ट्राइबल्स हैं उनको घर देना चाहते हैं जैसे पीम आवास योजना होती है तो उसके में हमको दिक्कत आ रही हम पर्टिकुलर्ली किसको ट्रागेट कर रहे हैं पीविटीजी को पर्टिकुलर्ली वर्डेबल ट्राइबल यह ट्राइबल से भी जादा वन्रेबल हैं ऐसे टोटल इंडिया में 75 अडेंटिफाइड है यह पूछा दा चुका था यूपसे ने 75 की जगाए को 95 करके दिया था तो इनके लिए हमारे पास दो स्कीम है एक तो आया था प्रदानमंत्री प्यूटिजी डेवलपेंट मिश करोगे लेकिन दिक्कत क्या रही है दिक्त यह कि इनके पास आधार काड़ में नाम मिसमैच हो रहे हैं या जो सरबंच वगए रहे हैं वो नोटा पीवी जीजी से बिलोग करता है तो वह इनको पैसे मांगता है या या इनको ind explodes करता है या यह हो नहीं पा रहे है यह इसको तो इनको हम चाहते हैं एग्जाम प्रस्पेक्टिस आपको बता रखना 75 स्ट्राइबल कमुनिटीज अठारा स्टेट में फैली है है 24 क्रोड का हमने इनको बजट दिया है विलक से उडिसा के अंदर सबसे ज्यादा पेवी टीजी है कुछ 16 के आसपास हम पहले भी देख चुके हैं तो इनके लिए यह हाउसिंग स्की में पीम जन्मन तो इसमें दो लाख 49 अरुपे इनको देंगे तक घर वगरा बनाज वह रिमोट एरिया में चलती नहीं है वहाँ पर नेटवर्क है नहीं यह जो गाओं के लोग है उनको पताई नहीं दूसरे उनके नाम पे किछी और ने घर ले लिया है विसके वह तो पढड़े लेखिय के हमको इ ministre कीømba करेशन ऐसं प्रोफाल यह अना हर हर जगा बैंक की रिच है नहीं इंडियन पोस्ट पिमेंट बैंक जो की पोस्ट ऑफिस के थुरू खोला है तो पोस्ट ऑफिस भारत में हर जगह खुले वे हैं लेकिन वह इसमें इंक्लूजिन ही नियुस्टीज का एक मेज़र ड्रोबैक है जोग्राफिक का लोकेशन है वह पर्टिकुलर लोकेशन वही से उठाता है लेटिटूड लोगिटूड तो वह वहां पर एप वगारा काम नहीं करती अब इसमें जोब कार्ड मेंडेटरी है मन्रेगा का मन्रेगा में उसका नाम इंकरेक्ट है वह अधारकार से मैच नहीं होता है तो अब क्या करें सब्सक्राइब नहीं नहीं जो नोन प्रियूटी सरपंच हो डिस्क्रेट कर रहे हैं जियो टगिंग फीचर है वह नहीं पार है वहां जाके तो अन्नेसेसरी यह समझो की यह दिक्कत हो रखिए किसी का नाम अंदर है किसी का भार है बहुत सारी कॉम्लिकेशन से हैं पूरी के साथ यह जो मन्रे का वगर है इसको डेटा को मिसमैच हो रखा है इसको क्रेट किया जाए इनके लिए आउट्रीच करने के लिए स्पेशल बंदे भेजे जाए जो इनको हेल्प करें जो इंक्लूजिन एक्स्कूजिन एरर उसको ठीक किया जाए देखो कि रजिस्टेशन सब्सक्राइब हो पाए विचारे बहुत लंबे समय से परिशान है अगली नूज हमारी विरुपक्षा टेंपल यह हमारा विरुपक्षा टेंपल है हमपी में फेमस तो जो यह पैविलियन होता है इदर मंदिर में जाने के लिए उसके जो पिलर बगार है वह थोड़े से सब्सक्राइब हो गए है विकोज ओफ हैवी रेनफोल यह युनेसको वर्ल्ड हैटे साइट में आता है सेवन सेंचुरी में बनाया था और चलो क्या के टाइम चला रहा है यहां पर जो में रूलर था कृष्ण डेयर आया था तो यह टेंपल है इस डेडिकेटेट टू वि विसारा तो यह आर्ट अंगल चलेंगे साउथ इंडिया की जो शैली है टेक्नीक है जो टेंपल्स को बनानी कि उसको हम बोलते हैं और आर्किटेक्ट्ट्र गौपुराम्स मंदपम्स यह सारे यह टरम्स यह आर्ट अंग कल्चर के हैं अराम से आप आर्ट उनकल्चर में स पूछा जाचुक है 2016 में पूछा था किस से लेटिट है तो यह विजेंगर एंपायर से रेलेटिट है गर्बा ग्रहा गर्बा ग्रह क्या होता है जो मंदिर के बिल्कुल सेंटर का पार्ट होता है जहां मूर्ती रखी होती है उसको बोलते हैं घर्बा ग्रहा ठीक है चलो यहां पर इको सेंसेटिव जोन को डी नोटिफाई करने के लिए बाते चल रही है तकि एक इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट वगरा किया जा सके तो वहां पर दिक्कतिया आ रही कि अगर उसको हमने डी नोटिफाई कर दिया तो वह लोग जो वहां रह रहे हैं या जो पर्टिकुलर मिनरल के लिए एंसे अर्ट मेंशन है आप बताना नेलोर में शाह माइंस हैं शाह माइंस किस चीज़ के लिए फेमस है यह आप कुशन एड़ कर ले ना कमेंट में बताना ठीक है मैं इंतजार करूँगा यहां पर अरानी रीवर है श्री हरी कोटा से हमारा ल पढ़ो तो एक बर यह देख लेना बंदा कौन है यह और इंडिया के नेशनल सिक्यूर्टी एडवाइजर रह चुके हैं और वेस्ट बंगॉल के गवर्नर रह चुके तो बहुत ही एक्सपीरियंस आदमी है इन्होंने आर्टिकल लिखा रहा होगा तो बहुत अच्छे से लिखाओगा अपने अनुभाव से अब देखो इस सारे कमक करक्स बढ़ा देता हूं इस पूरे आर्टिकल में यह कहना चाहरे हैं कि रिसेंट में यूक्रेन को धंकी दी रश्या ने कि हम हमेसा त्यार है हमारी नूक्लियर मिसाइल इसको लेकि यूरोप में चिंताएं खत्रा है रश्या और यूक्रेन तो बरबाद होने वाले हैं ऐसे चलता रहा दो लेकिन यूरोप बहुत आबाद है ड़ता वही है जिसके पास कुछ है अब रश्या कहरा है कि मैं फेक दूँगा कहीं और से लेके फेक देंगे लेकिन यूरोप बेचारा अपने अराम से ज जाता है तो पूरे ग्लोबल सारा कनेक्टिट आज की दिन ग्लोबल सप्लाइचें डिसरप्ट होगी जो ग्लोबल शेर मार्केट्स है या ग्लोबल ओयल के प्राइसीज है फूड के प्राइसीज है वह सब बिगडेंगे ट्रांस्पोर्टेशन रुख जाएगा एरोप्ले बिखर साबिया गया इसका हूट का मुवी का गाना है शरफ रोश्का जिन्दिकी मोध ना बन जाए संभालो यारो में डीके ऐसा मुझाना है और हाथ आनलवन खत्रे में आसा कुछ गाना है तो मदश्ट या मोद ना बन जाए इसका खत्रा है मैं क्रोन को इसी कॉंटेक्स्ट में इंडिया और यूएस की जो रिलेशन है वो इस आर्टिकल में डिसकस हुई है देखो इंडिया ने क्या किया था 1973 में एक टेस्ट किया नुक्लियर टेस्ट अपना पोखरन राजस्थान में जिसके बाद पूरी दुनिया को पता लग अब इंडिया के पास घूकलियर बोंब है उसके बाद ग्रूप बनाय गाए जिलेक्स पॉकर्फ की मेंब्स बनाएं इंडिया को कोई भी नुक्लियर फ्यूल नहीं देगा इंडिय के पास की उन्याइघ ए उरियनियम हमारे पास ँंभी जचस पास-पास है जादू-गोडा माइन्स में बट जो न्यूक्लियर फ्यूल है कैनेडा उज्विकिस्तान और ऑस्ट्रिलियन के पास बहुत है इन सब ने मना कर दिया है फिर हमने दूसरा न्यूक्लियर टेस्ट किया बना कर दिया लेकिन हमने यूएस की साथ अच्छे रिलिशन बनाए दो हजार पांच में इंडिया न्यूक्लियर इंडिया यूएस न्यूक्लियर डील हुई और रश्या यूक्रें यूएस से ने अपनी पॉलिसी को चेंज किया अमेंडमेंट नंबर कुछ उसको बोलते हैं कि हम नहीं फैलने देंगे इसके बाद आता है कि हाँ आप नूकलियर का यूज नहीं करोगे सिविल और मिल्टरी परपस के लिए वह हमने साइन नहीं करी फिर भी यूएस से ने हमको वह दरजा दिया अगर वह साइन करने वाले को देता तो तो पूरे वर्ड में एक एक न जैसे नौर्थ को या बोलता है बार-बार साउथ को गिरा देंगे मिरा देंगे इंडिया रहां कभी कभार नहीं कहता कि पाकिस्ता भी नोगत खतरना को होता है आज पास-पास वैजिटेशन कुछ निन निकलेगा तो यह उसे के बारे में था अब ये तो होगी प्रोब्ल यह है फ्रांस वाड़े कहा रहे हैं कि डिबेट डिसकॉशन हो दुबारा से अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी को सब विजिट करो एक कोलाबरेशन करो और भाई इसको ऐसे जैसे तरह से आप न्यूक्लियर स्टेटमेंट पास मत करो एक बहुत पूरे दुनिया को खतम कर सकता पंदरा मिन न्यूक्लियर इतना पोटेंशियल है अमेरिका के पास आट सो नो सो हजार नूक्लियर वह हमारे पास भी 120-30 है तो उसको रोकने के लिए हमारे पास एक कोलाबरेटी अफर्ट होना चाहिए इस तरह की बाद इस पूरे आर्टिकल म मैंने आपको सारा बता दिया इस आर्टिकल से जो सीखने लायक थी जो ट्रीटी वगरा थी वह अब आते हम अफरिका में अफरिका में कौन-कौन सी लेक है वह आपको बतानी मैं बताता हूं देख यह हमारा अफरिकारा यहां पर लेक चैड लेक तना लेक अलबर्ट लेक तुरकाना लेक विक्टोरिया लेक तंगानाय का लेक नयासा सूपर इंपोर्टेंट है सारी इसमें से यहां से निकलती है ब्लू नाइल तने के बांद की पीटा गया निला रंग हो गया यहां से निकलती है वाइट नाइल कोई विक्टोरिया वाइट कलर की थी तो सबसे लंबी नदी पिर हमारे पास है लेक विक्टोरिया इस से एक्वेटर पास होती है लेक तंगा नहीं का और लेक नया साथ दोनों ही रिफ्ट पहली लेक हैं अब यहां पर एक भूत बड़ी दरार फट रही है अफ्रीका के दो रुकड़े होने वाले हैं आने वाले स्टेट में हैं इनके बारे में अगर हम बात करें तुझे एक विक्टूरिया सेकलों से लाइड़िक की है सब सही सबसे बड़ी लेक कोन सी है वर्ट क्या आप बता देना सबसे गहरी लेक और सबसे बड़ी लेक दोजेạnh बलय P से निकलती है तन्हें से बांद के पीठ रहें लेक चैड है लार्जेस्ट रीवर है उस आसपास की एरिया की लेक नशीर भी है मैंमेड है लेक करीबा लेक असल यह इतनी इंपोर्टन नहीं है इनको छोड़ भी सकते वाकि अपने एटलस में मार्क कर लेना तंगा नाइका औ स्वेज कैनाल है लेक अलबर्ट कोंगो रीवर इक्वेटर को दो बर काटती है देखो देख रहें ने दो बर काट रही है लेक विक्टोरिया लेक तंगा नाइका लेक लेक तंगा नाइका लेक नयासा जांबेजी लिंपोपो औरेंज रिवर लिंपोपो कैप्रिकोन को द arrange the following Lakes from the North to South मैंने आपको चार लेक्स के नाम दिये हैं आपको arrange करना है सबसे North फिर उसके बाद फिर उसके बाद फिर South ठीक है विच कंट्री है साइन कर रखी इंडिया यूस रशिया और सबने कर रखा है या फिर किसी नंग कर रखा है इंडिया वह बता सकते हो 65 75 85 95 चार उप्शन देता हूं है इस तरह कुशं में आपके भी है UPSC में, I hope आप सब की अंसर करना, इसको habit बना लेना, जिसने भी वीडियो देखी है, कमेंट करना, कमेंट करी हुई चीज याद रहती, उमर भर तक, ये बात नोट कर लेना, thank you.